Information super highway objectives.
इस हिस्से में हम आपको इंटरनेट के बारे में मालूमात देंगे। इस हिस्से को करने के बाद आप जान जाएंगे कि इंटरनेट है क्या, ये कौन कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जैसे कि वर्ल्ड वाइड वेब, ईमेल वगैरह, और इंटरनेट को एक्सेस किस तरह किया जा सकता है। आपने इंटरनेट का नाम तो सुना होगा, किसी दोस्त की ज़ुबानी या किसी अखबार में पढ़ा होगा, या फिर आपने इसके बारे में टीवी पर देखा होगा।
जैसा कि हमने पहले जिक्र किया था कि दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर्स को अगर हम आपस में कनेक्ट कर दें तो वो एक नेटवर्क बन जाता है। एक नेटवर्क में मौजूद कंप्यूटर आपस में बात कर सकते हैं, यानी अपना डेटा और इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं।
जब हम मुख्तलिफ नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करते हैं तो इसको इंटरनेटवर्किंग कहा जाता है। इस इस्तिलाह को आम जुबान में इंटरनेट कहा जाता है। इस तरह इंटरनेट के जरिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद लाखों बल्कि करोड़ों कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं और आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं।
इंटरनेट एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से दुनिया भर में इंफॉर्मेशन हासिल करने का तरीका ही बदल गया है, क्योंकि इंटरनेट के आने से दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, जिसके मानी है एक बहुत बड़ा गांव, जहां पर इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए ज़्यादा देर नहीं लगती।
आप यकीनन सोच रहे होंगे कि आपके घर पड़ा कंप्यूटर जापान में पड़े कंप्यूटर के साथ किस तरह इंफॉर्मेशन हासिल कर सकता है या इसको किस तरह कनेक्ट कर सकता है। दरअसल सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट करने के लिए टेलीफोन नेटवर्क और सैटेलाइट नेटवर्क का सहारा लिया जाता है। जिस तरह दो लोग आपस में फ़ोन पे बात करते हैं, उसी तरह दो कंप्यूटर्स टेलीफोन लाइन के ज़रिए आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि इंटरनेट किसकी मलकियत है, इसे कौन चलाता है?
इसका जवाब ये है कि ये नेटवर्क न तो किसी की मिल्कियत है और न ही कोई मखसूस ऑर्गेनाइजेशन या मुल्क इसको चलाता है। मुख्तलिफ लोगों ने अपने अपने कंप्यूटर्स पर मुख्तलिफ किस्म की इंफॉर्मेशन महफूज की होती है। अगर वो चाहें तो वो ये इंफॉर्मेशन इंटरनेट से कनेक्टेड हर शख्स से शेयर कर सकते हैं।
अब सवाल ये पैदा होता है कि इंटरनेट कैसे एक्सेस किया जाए। इंटरनेट तक पहुंचने के लिए इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स मौजूद हैं। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स या आईएसपी उन कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशंस का नाम है जो सारिफीन से फीस लेकर उन्हें इंटरनेट से कनेक्शन की सहूलत फराहम करते हैं।
ये हर वक्त इंटरनेट से कनेक्टेड रहते हैं। जो भी इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहे वो अपने लोकल इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट हो जाता है और इस तरह पूरा इंटरनेट उसकी एक्सेस में आ जाता है।
Services on internet.
जैसा कि आपने देखा, इंटरनेट हमें इंफॉर्मेशन शेयर और ट्रांसफ़र करने की सहूलत फराहम करता है। इसकी मिसाल सड़कों के जाल की मानंद है। जिस तरह हमें सड़क की वजह से बस और वैन्स की सर्विस प्रोवाइड होती है, उसी तरह इंटरनेट की वजह से हमें मुख्तलिफ़ सहूलियात मुयस्सर हैं, जैसे कि वर्ल्ड वाइड वेब और ईमेल्स वगैरह।
World wide web.
वेब के मायनी जाल के हैं। ये एक इंफॉर्मेशन का जाल है। इसको 1989 में एक फिजिसिस्ट टिम बर्नर ली ने ईजाद किया था। उस वक्त वो सिर्फ़ यही चाहता था कि साइंटिफिक कम्युनिटी आपस में एक दूसरे के साथ मालूमात शेयर करे। वक्त के साथ साथ उसके आइडिया ने इतना ज़ोर पकड़ा कि अब ये इंफॉर्मेशन शेयर और ट्रांसफ़र करने का बेहतरीन ज़रिया है।
वर्ल्ड वाइड वेब बहुत सारे वेब पेजेस का मजमुआ है।
वेब पेज एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिस पर टेक्स्ट, इमेज, आवाज़ और मूवीज़ भी रखी जा सकती हैं।
जिस तरह हर मकान का एक मुनफरिद एड्रेस होता है तो कोई भी शख्स उस एड्रेस से सिर्फ़ उसी मकान तक पहुँच सकता है। यानी उस एड्रेस को फॉलो करके वो किसी और मकान तक नहीं पहुँच सकता। उसी तरह हर वेब पेज का भी एक मुनफरिद एड्रेस होता है, जिसे यूआरएल या यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर कहते हैं।
मिसाल के तौर पर ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी के वेब पेज का यूआरएल है।
वेब पेज को देखने के लिए जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होता है उसे वेब ब्राउज़र कहते हैं।
मार्केट में मुख्तलिफ़ वेब ब्राउजर्स मौजूद हैं, मसलन Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome वगैरह।
ये एक वेब ब्राउज़र है जो इंटरनेट एक्सप्लोरर कहलाता है। इस जगह पर यूआरएल लिखा जाता है।
इस जगह पर वेब पेज यानी मालूमात, तसावीर वगैरह नज़र आती हैं।
जिस तरह एक टॉपिक पर लिखे गए सफ़ात इकट्ठे कर दें तो ये एक किताब कहलाती है। इसी तरह एक से ज़्यादा वेब पेजेस जो एक ही टॉपिक से मुंसलिक हों वेबसाइट कहलाती है।
यानी एक वेबसाइट पर एक से ज़्यादा वेब पेजेस इस तरह पड़े होते हैं कि इन पेजेस पर जाने के लिए हमें यूआरएल नहीं लिखना पड़ता, बल्कि लिंक्स मौजूद होते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं, ये वीयू की वेबसाइट है।
इस वेबसाइट के थ्रू अगर हम एकेडमिक्स के वेब पेजेस पर जाना चाहें तो इस लिंक पर माउस पॉइंटर लाकर क्लिक करने से हम मतलूबा पेज पर चले गए हैं।
गौर करें कि ये एकेडमिक्स एक लिंक कहलाता है।
वर्ल्ड वाइड वेब पे आपको हर किस्म की इंफॉर्मेशन मिल सकती है। अगर आप पूरी दुनिया के इलाकों का मौसम या ताज़ा तरीन खबरें जानना चाहते हैं तो वो भी आपको वेब से मिल सकती है। इसके अलावा अगर आप किसी टॉपिक या सब्जेक्ट पर इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो वो भी आपको वेब से मिल सकती है। और इसका फ़ायदा यह है कि आपको जगह जगह जाकर स्पेशली इंफॉर्मेशन कलेक्ट नहीं करना पड़ेगी।
अब सवाल ये पैदा होता है कि हम वेब तक कैसे पहुंचें? वेब पर जाने के लिए सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करें।
कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए आप अपने आईएसपी यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर की तरफ से दिए गए तरीके के मुताबिक इंटरनेट लाइन को कंप्यूटर से कनेक्ट करें।
फिर ब्राउज़र को खोलकर इसमें मतलूबा यूआरएल लिखें और एंटर की प्रेस कर दें।
यूं आप वेब से कनेक्ट हो गए हैं।
इलेक्ट्रॉनिक मेल।
इंटरनेट के ज़रिए जो एक और बड़ी सहूलत हमें हासिल है वो ईमेल है। जैसे कि आप जानते हैं, पुराने ज़मानों में एक दूसरे से राब्ता करने के लिए कागज़ पर लिखे खतूत का सहारा लिया जाता था। आजकल खतूत के साथ साथ ईमेल यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल का इस्तेमाल बढ़ चुका है। ईमेल असल में आम ख़त की तरह ही है, बस फ़र्क ये है कि इसे कीबोर्ड की मदद से कंप्यूटर पर लिखा जाता है और इंटरनेट की मदद से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक मुंतकिल किया जाता है। इसे दूसरे कंप्यूटर तक पहुंचाने के लिए एक एड्रेस की ज़रूरत होती है जिसे हम ईमेल एड्रेस कहते हैं।
जिस सॉफ्टवेयर में ईमेल लिखी जाती है इसे ईमेल क्लाइंट कहते हैं। इस ईमेल क्लाइंट के जरिए न सिर्फ नई ईमेल लिख सकते हैं बल्कि सेंड या रिसीव के साथ साथ पढ़ भी सकते हैं।
ईमेल की डिलीवरी का प्रोसीजर आम मेल की तरह ही होता है, यानी खतूत एक लेटर बॉक्स से कलेक्ट करके पोस्ट ऑफिस तक पहुंचाए जाते हैं और वहां से दिए गए एड्रेस तक डिलीवर किए जाते हैं।
ईमेल भी आपके कंप्यूटर लेटर बॉक्स से इंटरनेट के पोस्ट ऑफिस तक जाती है और वहां से उस शख्स के लेटर बॉक्स में जाती है जिसे वो एड्रेस की गई हो। वो शख्स जब चाहे कंप्यूटर लेटर बॉक्स से उस ईमेल को रिसीव या हासिल कर सकता है।
उसे इस बात का डर नहीं होता है कि कोई और शख्स उसकी ईमेल पढ़ लेगा, क्योंकि ईमेल को एक्सेस करने के लिए एक पासवर्ड की ज़रूरत होती है, यानी एक ऐसा खुफिया लफ्ज़ जिसको इस्तेमाल करके आप ये बात साबित कर सकें कि ये आपका लेटर बॉक्स है।
ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप किसी पोस्ट ऑफिस में एक पोस्ट बॉक्स लेते हैं। पोस्ट ऑफिस वाले इसकी चाबी आपको दे देते हैं। इस चाबी की वजह से ये पोस्ट बॉक्स आपके अलावा कोई और नहीं खोल सकता।
मार्केट में बहुत से ईमेल क्लाइंट्स मौजूद हैं, जिनमें से चंद ये हैं।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हम माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक एक्सप्रेस इस्तेमाल कर रहे हैं, जो एक मशहूर ईमेल क्लाइंट है।
इसके ज़रिए हम ईमेल सेंड और रिसीव कर सकते हैं।
ईमेल को सेंड और रिसीव करने के लिए आप सबसे पहले इंटरनेट लाइन को कंप्यूटर से कनेक्ट करें।
ईमेल को सेंड करने के लिए आप ईमेल क्लाइंट को खोलकर इसमें मतलूबा टेक्स्ट और ईमेल एड्रेस लिखकर सेंड के बटन पर क्लिक करें।
ईमेल्स को रिसीव करने के लिए ईमेल क्लाइंट पर मौजूद इस बटन जिस पर सेंड और रिसीव लिखा है इसको प्रेस करें।
इस तरह करने से आपके नाम जो ईमेल हैं वो आप तक पहुंच जाएंगी।
समरी।
इस हिस्से में हमने आपको इंटरनेट, वेब और ईमेल के बारे में बताया। इसमें आपने ये भी जाना कि इंटरनेट बहुत से कंप्यूटर्स का नेटवर्क है, जो कि टेलीफोन और सैटेलाइट की मदद से कायम है। इस नेटवर्क के ज़रिए लोग मुख्तलिफ़ इंफॉर्मेशन एक दूसरे के कंप्यूटर से देख सकते हैं और अपने कंप्यूटर में मौजूद इंफॉर्मेशन एक दूसरे को दिखा भी सकते हैं। इंटरनेट हमें मुख्तलिफ़ सर्विसेज देता है, मसलन वर्ल्ड वाइड वेब और ईमेल। वर्ल्ड वाइड वेब मजमुआ है बहुत सारे वेब पेजेस का और वेबसाइट एक से ज़्यादा रिलेटेड बहुत से वेब पेजेस का मजमुआ है। वर्ल्ड वाइड वेब के ज़रिए हम कोई भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। दूसरी सहूलत ईमेल की है। ये आम खतूत की तरह नहीं होती, बल्कि इसको लिखने, पढ़ने और भेजने के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल ज़रूरी है। ये आम मेल से ज़्यादा तेज़ और महफूज है और इसकी गुमशुदगी का इम्कान ना होने के बराबर है। और क्योंकि ये इंटरनेट पर रहती है तो पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी इंटरनेट की सहूलत फराहम है, वहाँ पे ये मेल देखी जा सकती है।